नमस्कार गुद्डी किचन में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आज हम बनाएंगे हरी मिर्च की सबजी और जानेंगे इससे होने वाले फायदे को भी क्योंकि हरी मिर्च खाने के से बहुत ही सारे फायदे मिलते हैं तो चलिए पहले हम सबजी बनाना शुरू करते हैं इसके लिए हमें 100 ग्राम हरी मिर्च ले लेना है उसे अच्छी तरह से धो कर पोच कर डंठल को निकाल देना है पहले हम इसके मसाले देख लेते हैं मसाले में हम लिए है स्वाज के अनुसार नमक दो छोटा चमच सोप का पाउडर और अधा चमच हंदी पाउडर एक छोटा चमच धन्या का पाउडर अब ये दो कप में जो आप देख रहे हैं तो एक कप में दही है और एक कप में मलाई है बहुत ज़्यादा नहीं है चार चमच दही है और दो चमच मलाई है ये दोनों डाल कर हम सबजी बनाएंगे तो सबजी का तीखापन थोरा कम हो जाएगा और स्वाद भी बर जाएगा तो आप अपने डाइट में जरूर सामिल करें हरी मिर्च या तो सबजी बना कर बहुत लोग फ्राइ करके भी इसे खाते हैं तो चली आज हम दही बाली सबजी बनाएंगे जिससे खाने का स्वाद दुगुणा बर जाता है सबसे पहले मिर्ची को हम इस तरह से चीरा लगा कर काट लेते हैं अब मिर्ची को अपने पसंद से किसी भी तरह से काट सकते हैं तो गैस पर कराई चरायां कराई में दो चमच तेल गरम कर लिए चुटकी भर हिंग डाल दिये हैं एक चोथाई चमच जीरा एक चोथाई चमच कलॉंदी एक चोथाई चमच राई की दाने अब इसमें कटी हुई सारी हरीमी की डाल देंगे बस थोरा सा इनको भूनेंगे 40-50 के लिए उसके बाद इसमें हम नमक और साथ ही सारे मसाले को भी ताल देंगे आप जाहें तो यहां पर काश्मीरी लाल मिर्थ थ्य। ठोन तो आप मासाले को थोर भून लेंगे लगभग एक मिनट के लिए अब हम दही को थोरा सा चम्मा से फेट के डालेंगे और दही जिस हमाई डालेंगे उस समय दैस के फिलेम को बिल्कुल मेडियम कर देंगे नहीं तो दही फट जाता है और खाने में सबजी का टेस्ट अच्छा नहीं आएगा अब हम इसमें मलाई डाल देते हैं इसमें डालेंगे हम अमचूर का पाउडर इस से भी टेस्ट बहुत अच्छा आता है अगर आपके पास अमचूर का पाउडर नहीं है तो चाच मसाला डाल दीजिए चाच मसाला डालेंगे तो नमक थोड़ा सा क्रम कर दिज़ेगा अब देखिए चलाते चलाते सब्जी बन गई है दो तीन मिनट में ये सब्जी बनकर रेडी हो जाती है तो अब हम सब्जी को सर्व कर देंगे गैस के फ्लिम को बंद कर देंगे तो एक प्लेट में हम सब्जी को सर्व कर रहे हैं तो यह देखी सब्जी तो बन गई चलिए अभी इसके फायदे जान लेते हैं वैसे तो हरी मिर्च के बहुत फायदे हैं लेकिन मैं कुछ फायदे बता देती हूं जैसे हरी मिर्च बेट लॉस भी करता है क्योंकि इनको खाने के बाद पेट बहुत देर तक भरा भरा सा महसूस होता है हरी मिर्च हमारे सरीर में इम्यूनिटी सिस्टम को भी बढ़ाता है जो लोग हरी मिर्च अपने डाएट में शामिल करते हैं उन्हें जल्दी बुढ़ापा नहीं आता तो अचा भी चमकदार बना रहता है बाल जल्दी नहीं पकते तो इसलिए अगर आप हरी मिर्च नहीं खाते हैं तो आज से ही खाना सुरू कर दे या तो कच्छा खाए नहीं तो फ्राइ करकी खाए नहीं तो मेरी तरह सब्जी बना हुआं अजय करकी तो हए धो स्ठ songs झाहीं तो मेरी जो खां धलई नहीं Прैसलिज करते हैं तो देन्हें मेरी हां की तो मेरी पीजिए से ही खाए रहता तो मेरी है यां को मत तो om दी और किनकोट